ये है हम्पी जहां पत्थरों से बनाए गाए हैं मैजिकल म्यूजिकल पिलर्ज तुंगा भद्रा नदी के तक पर वसा कई हजार एकड में फैला मंदिरों और समारकों से भरा एक विशाल परिसर इन तिलर्ज में ऐसे ग्रनाइट पत्थरों का इस्तिमाल किया गया है जो संगीद बनाने की काबलियत रखते हैं हम्पी का विठल मंदिर आर्किटेक्चर का अद्भूत नमूना है जिसे पूरी तरह से लोकल पॉर्फिरिटिक ग्रनाइट से बनाया गया है आज भी ऐसे कई पिलर्ज हैं जिनमें रेजुनेंट प्रापर्टीज हैं और इनकी इसे खुबी के वज़ह से इने कहते हैं म्यूजिकल पिलर्ज ग्रनाइट पत्थर को तराश कर बने इन 56 फिलर्ज में कई कॉलम्स हैं कुछ में तो मूर्तियां भी बनी हुई हैं और जानते हैं इनमें से गूंजती हुई आवास क्यों निकलती है क्योंकि हम्पी के इन पत्थरों में हैं अनोखे क्रिस्टलाइन स्ट्रक्चर वाली मिनेरल्स जैसे की और थुखलेज हम्पी की इस खूभी की वज़ा है इन कॉलम्स के डाइमेटर और लेंड का रेशियो जो स्ट्रिंग्स की थरा हैं जैसे कोई स्ट्रिंग्ड इंस्ट्रूमेंट या हाप जब एक कॉलम्स को बजाया जाता है तो उससे निकलने वाली आवास बढ़ जाती है और इससे होता ये है कि आवाज और बेहतर सुनाई देती है इन पिलर्स को पंद्रहवी शताबदी में बनाया गया था देवराया द्वितिय के शासनकाल में कहते हैं यहां के देटा विठल को भेंट अरपन करते हुए इन ही पिलर्स के संगीत पर डांस परफॉर्म किया जाता था वाकई प्राचीन भारत के कारिगरों का जवाब नहीं है उन्होंनी न सिर्फ इन बेहत खास पत्थरों की खूबी को पहचाना बल्कि रंग मंडप को बनाते वाक ऐसे पत्थरों को चुना जिन से बहतरीन संगीत निकलता है दुनिया भर में ऐसे पत्थर जिन्हें लिथोफोन्स कहते हैं और भी है जैसे आफ्रिका के रॉक गॉंग्स और वियतनाम के जालुफोन जैसे दिखने वाले ये इंस्ट्रुमेंट पर कहीं भी ऐसे म्यूजिकल पिलर्स शायद ही मिलेंगे अकोस्टिक्स की दुनिया में ये इंडियन ट्रडिशन का एक बैतरीन कॉंट्रिब्यूशन है ये कहना गलत नहीं होगा कि संगीत भारत की मिट्टी में कुछ इस तरह से बसा है कि यहां तो पत्थरों से भी सुर निकलते हैं आन्ड इट हापन्स ओनली इंडिया